हेलो मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, आप सब कैसे हो? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, हम भी बहुत अच्छे हैं फ्रेंड्स। तो मैं आपके साथ एक बहुत ही अच्छी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ फ्रेंड्स। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए फ्रेंड्स हम बनाते हैं।
तो फ्रेंड्स हमने ले लिए हैं चौले। चौले को हम अच्छे से, बहुत अच्छे से इसे धो लेंगे, दो से तीन बार धो लेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें पाउडर मिलाए जाते हैं जिससे कि ये ख़राब नहीं होता है। हमने इसे दो तीन बार अच्छे से वॉश कर लिया है। इसके बाद इसे हमने कुकर में डाल दिया है। कुकर में डालने के बाद इसमें मैं ऐड कर दूँगी एक गिलास पानी। साथ ही इसमें अब ऐड कर देंगे हम थोड़ा सा नमक, जिससे कि हमारे चवले बहुत अच्छे से पक्का रेडी होंगे और एकदम फीके फीके से नहीं लगेंगे, थोड़ा सा इसमें सॉल्टी टेस्ट आएगा। फ्रेंड्स हमने लगा दिया है कुकर का ढक्कन, गैस ऑन कर दिया है, कुकर चढ़ा दिया है और ढक्कन में लगा देंगे हम सीटी। और अब ले लेंगे इसके हम तीन सीटी। जब तक हमारे चवले पकते हैं तब तक हम पंपकिन को काट लेंगे। मैंने ढाई सौ ग्राम पंपकिन लिया है, इसे अच्छे से वॉश कर लिया है और इसका हम ऊपरी ऊपर का हिस्सा थोड़ा सा निकाल देंगे। आप देख सकते हो कुकर में अच्छे से सीटी आना स्टार्ट हो गई है। हमने प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची सबको चॉप करके ग्रेट करके अच्छे से रख लिया है। हमने चवले जो पकने के लिए रखे हुए थे वो भी अच्छे से पक चुके हैं। आप देख सकते हो इस तरह से हाथ में मसलते हुए आप चेक कर सकते हो कि पके हैं या नहीं। हमारे चवले बहुत अच्छे से पक चुके हैं। कढ़ाई को हमने गैस पे चढ़ा दिया है। इसमें हम डाल देंगे ऑयल। ऑयल की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हो और और आप ऑयल कोई सा भी अपनी पसंद का ले सकते हो। अब मैंने इसमें ऐड कर दिया है राई, जीरा, लौंग, काली मिर्ची, तेज़पत्ता, हींग। इन सारी चीज़ों को इसमें कुछ देर हम तेल में अच्छे से चटकने देंगे। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे जो हमने चौकी करके लहसुन को रखा हुआ था, इसे डाल देंगे। इसे भी हम कुछ सेकंड तक इसी तरह से चलाते रहेंगे। कुछ सेकंड इसे हम चलाने के बाद फिर हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने ग्रेट करके अदरक को रखा हुआ है। फ्रेंड्स इसमें ग्रेटेड अदरक का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है, तो प्लीज़ आप इसमें अदरक को ग्रेट करके ऐड कीजिएगा। साथ ही इसमें जाएगी हरी मिर्ची और प्याज। प्याज को भी हम इसे हरी मिर्ची और प्याज को एक साथ ही डाल देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैं अभी ऐड कर दूँगी प्याज। फ्रेंड्स अब प्याज को हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन कर लेंगे और हाथ को कंटिन्यू चलाते रहेंगे। फ्रेंड्स आपके यहाँ लोबिया को क्या बोलते हैं प्लीज़ आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके यहाँ लोबिया को, चौले को क्या बोलते हैं। हमारे यहाँ इसे चौला बोला बोला जाता है, आपके यहाँ इसे क्या बोला जाता है प्लीज़ बताइएगा। और पंपकिन को क्या बोला जाता है? पंपकिन को हमारे यहाँ कद्दू, पंपकिन या फिर कोला बोला जाता है। आपके यहाँ क्या बोला जाता है प्लीज़ बताइएगा। और आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हो ज़रूर बताइएगा। देखिए फ्रेंड्स प्याज ब्राउन हो चुके हैं, इसमें लाल मिर्ची, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और नमक डाल देंगे और इन्हें अच्छे से हम कुछ देर इसी तरह से सोटे कर लेंगे।
सारे मसाले सूखे हैं, जलने का डर रहेगा, इसलिए फ्रेंड्स इसमें फटाफट से हम ऐड कर देंगे टमाटर। टमाटर हमने पहले से ही काट के रखे हुए थे। टमाटर में वाटर होता है, इसलिए ये मसालों को जलने नहीं देगा, इसलिए हमने इसमें फटाफट से टमाटर डाल दिए हैं। अब इसे हम कुछ देर के लिए ढक कर रख देंगे जब तक कि मसाले ऑयल छोड़ ऑयल ना छोड़ दे। कुछ देर बाद इसमें हम अब ऐड कर देंगे पंपकिन। पंपकिन के मैंने छिलके नहीं उतारे हैं। छिलके इसलिए नहीं उतारे हैं फ्रेंड्स कि अगर हम छिलके उतार देते तो पंपकिन पूरा ही गल जाता है और हम छिलके अगर नहीं उतारते हैं तो पंपकिन बहुत ही टेस्टी बनता है और एकदम बिल्कुल गला गला सा नहीं लगता है। इस तरह से कुछ देर इसे मसालों में ही हम कोटेड रहने देंगे और इसे ढक देंगे। लगभग दो से तीन मिनट तक इसे ढककर पकाने के बाद इसमें इनको अच्छे से हम चला देंगे और इसे कुछ देर के लिए और ढक देंगे हम। कुछ देर बाद फ्रेंड्स हम चेक कर लेंगे कि चौली कद्दू हमारा कितना पका है। तो कद्दू हमारा बहुत ज़्यादा अभी पका नहीं है। इसी स्टेज पर मसाले अच्छे से कोटेड हो चुके हैं। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। फ्रेंड्स इसी स्टेज पर हमें पानी डालना है ताकि जो हमारे पंपकिन के टुकड़ों में जितना भी मसाले एब्जॉर्ब होना हो वो हो चुका होता है। तब इसमें हमने पानी ऐड कर दिया है और अब हम इसे पानी में कुछ देर इसी तरह से पका लेंगे लगभग दो से तीन मिनट तक। आप देख सकते हो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा हमारे पंपकिन पक चुके हैं। तब इसमें हम ऐड कर देंगे लोबिया। इसे अच्छे से हम चलाते हुए इसमें इन्हें अच्छे से मिलाने के बाद इसे हम ढक देंगे फ्रेंड्स। और अब इसे हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स हम, हमारे लोबिया भी पका हुआ है और हमारा जो पंपकिन है वो भी पका हुआ है, तो इसे बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। बस इसे हमें इतना पकाना है जिससे कि हमारी सब्ज़ी की कंसिस्टेंसी ठीक हो जाए। आप इसे रोटी, सब्ज़ी, पराठा इसके साथ सर्व कीजिए, ये सच में बहुत ही टेस्टी लगता है। और इस पर अब जाएगा हरा भरा धनिया। फ्रेंड्स इसे पूड़ी के साथ सर्व कीजिए, बहुत टेस्टी लगता है। मैंने इसमें थोड़ा सा मूंगफली कुटा हुआ डाल दिया है। फ्रेंड्स कुटी हुई मूंगफली इसमें बहुत टेस्टी लगती है। मेरी तरीके से आप एक बार इसे ज़रूर बना कर देखिए, आपको आपका दिल खुश हो जाएगा। फ्रेंड्स मेरा वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए फ्रेंड्स आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching, like share and subscribe. फिर इसी तरह से एक नए वीडियो के साथ हम फिर से मिलते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।